present perfect tense की 4 to 5 situations है and the most common situation जो कि यूज की जाती है daily life के अंदर वो कुछ इस तना से है कि past के अंदर आपने को काम किया या थोड़ी दिर पहले आपने को काम किया अब यह जो थोड़ी दिर पहले है यह भी as a past consider किया जाएगा past के अंदर ही count किया जाएगा अब यह जो right now present है present तक अस में हो सकता है या आपके अंदर कोई ability developed हो चुके है यहां पर कुछ exist करेगा यहां कुछ exist नहीं करेगा disappear हो जाएगा in short past के अंदर आपने को काम किया present पर अभी तक असर कर रहा होता है for example आपने एक नई car ली है you have bought a new car present के साथ क्या relation है आपके पास कुछ है now you have a car आपने car च सेल कर देते हैं you have sold your car present के साथ क्या connection है कि आप यहां पर कुछ चीज ही नहीं है अग्जेशन नहीं करते है now you don't have car anymore